अस्राम लेकूम दोस्तों, मेरा नाम हिरा है और आज मैं आपको चानवरों और परेंदों के बारे में बताऊंगी बिल्ली एक पालतू जानवर है और बिल्ली दूद पीती है मुर्गी भी फालतु जानवर है मुर्गी कुकु कुकु करती है और हम इसके अंडे खाते हैं और इसका गोश्ट भी खाते हैं ये मचली है मचली पानी में रहती है और हम मचली भी खाते हैं ये बहुत मज़ेकी होती है ये एक बकरी है बकरी अल्द आला ने हमारे लिए बनाई है हम बकरी कोई का दूर भी पीते हैं और इसका खुश्ट भी खाते हैं और बकरी एक पालतु जानवर है ये एक हाथी है हाथी चानवरों में सबसे बड़ा होता है साइज में और चिडिया गरम जब पी जाते हैं हम हाथी की से जरूर करते हैं ये बत्तक है मुझे बत्तक बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है क्योंकि ये बहुत ही मासूम होती है खरगोश खरगोश जो है चंगल में रहता है और ये हर वक गाजर खाता रहता है इसे गाजर बहुत अच्छी लगती है टाइगर टाइगर जो है वो जंगल में रहता है या फिर चिलिया घर में क्योंकि ये खूंख और जानवर है ये इंसानों में नहीं रह सकता शेर शेर भी एक खूंख और जानवर है ये भी गोश्ट खाता है और इसे भी हम इंसानों में नहीं रख सकते इसलिए शेट भी चिडिया घर में होता है कबूतर कबूतर को हम पाल सकते हैं कबूतर एक बहुत प्यारा परिंदा है और बहुत ही ज्यादा मासुम भी है ये बहुत सारे जानवर हैं और इनमें सबसे खतरनाफ जानवर साप है चुडिया के बच्चे घुंसले में रहते हैं इसलिए हमें घुंसले का बहुत खयाल रखना चाहिए ताकि चुडिया का घुंसला पिलकुल न तूटे और इसके बच्चों को पिलकुल नुकसान न पहुंचे ये पंदर है, पंदर हर वक्त उछलगूत करता रहता है, ये बहुत जादा शरार्ती होता है और सिर्फ केले खाता है ये बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगली वीडियो में